के जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट का सीजी टेट का एग्ज़ाम जो है अट्ठारह सितंबर को जो है कम्प्लीटली हो चुका है, समाप्त तो हो चुका है सीजी टेट का एग्ज़ाम। सब बारी है तो वो है आपका टीचर भर्ती परीक्षा। तो इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा कि टेट का कट ऑफ जो है कितना जाएगा, कितने अंकों वाले स्टूडेंट का जो है सिलेक्शन होगा और टेट रिज़ल्ट जो आपका कब तक जारी होगा और टीचर भर्ती परीक्षा के लिए जो है टीचर्स के लिए नोटिफिकेशन जो है कब तक आने वाला है। तो कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में आप लोगों को सहायक शिक्षक पोस्ट के बारे में जो है सारी जानकारी जो है सिलेबस सभी डिटेल्स जो है इस वीडियो में मिलने वाला है। तो बारह हज़ार चार सौ नवासी शिक्षक भर्ती आपका 2022 में होना है। तो कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में देखते हैं। तो सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि सीजी टेट का रिज़ल्ट जो है कब आ, कब जो है जारी होगा और कब तक आएगा। तो सीजी टेट के रिज़ल्ट के लिए आपको ज़्यादा इंतज़ार करना नहीं पड़ेगा, सिर्फ 20 से 25 दिनों में आपका रिज़ल्ट आएगा, यानी कि अगले महीने के 15 अक्टूबर तक जो है आपके आपके रिज़ल्ट जो है देखने को मिल जाएगा। इसके साथ बात करें आप कटअप की कि कटअप लिस्ट जो है कितना जाने वाला है। तो जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट का नब्बे, ओबीसी का पचासी, एससी का पचहत्तर, एसटी का जो है सत्तर, इतने नंबर पर जो है आपका सिलेक्शन हो पाएगा। वहीं सहायक शिक्षक के पोस्ट और सिलेबस की बात करें कि आ, कितने कितने पोस्ट हैं और सिलेबस जो है क्या होता है। तो बारह हज़ार चार सौ नवासी जो है शिक्षक के भर्ती होना है और ये आपका एग्ज़ाम जो है जनवरी फरवरी महीने में होगा और नवंबर के सेकंड सप्ताह में जो है इसके लिए नोटिफिकेशन आएगा। तो सीजी व्यापम में जो है शिक्षकों की बड़ी भर्ती जो आप लोगों के लिए निकल कर आया आया है। अब मैं आपको बताता हूँ सहायक शिक्षक के सिलेबस के बारे में, ताकि आप लोगों को अच्छे से बेहतर जानकारी मिल पाए। सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा के सिलेबस की बात करें तो एग्ज़ाम्स में कुल 150 प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, जिसमें बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से 30 अंकों के 30 प्रश्न पूछे जाएंगे। सामान्य हिंदी से जो है 25 अंक का, सामान्य अंग्रेजी से 25 अंक का, गणित से 30 अंक का, पर्यावरण से जो है पर्यावरण अध्ययन से 20 अंक का, कंप्यूटर से 10 अंकों का और सामान्य ज्ञान से भी 10 अंकों के प्रश्न जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अब मैं आप सभी को सिलसिलेवार सभी चीज़ों के बारे में बताता हूँ। तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की बात करें तो इस एग्जाम्स में तीस अंकों के तीस प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें पूरा टॉपिक वाइज आपका है। तो बाल विकास परिचय, इसमें आपका विकास की अवधारणा, विकास की अवस्थाएं जिसमें गर्भावस्था, शैशवावस्था, प्रारंभिक व उत्तर बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक संवेगात्मक विकास, विकास को प्रभावित करने वाली बातें, प्रकृति एवं पोषण, निरंतरता व अनिरंतरता, प्रारंभिक एवं परिवर्ती अनुभव ये आएगा। बाल विकास के सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, बच्चों का अध्ययन और उसके जो है कुछ तरीके, ये सभी आपके बाल विकास परिचय में देखने को मिलेगा। इसके साथ ही विकास के पहलू की बात करें तो इसमें आपका शारीरिक व गत्यात्मक विकास, शारीरिक नियंत्रण व समन्वयन का विकास, संवेगात्मक एवं नैतिक विकास। तो इसमें कुछ सामान्य सिद्धांत जैसे शरीर के अंगों के अनुपात में बदलाव, ऊंचाई व वजन की वृद्धि, शारीरिक बनावट में बदलाव, नियंत्रण का विकास, ये सभी आपके आएगा इसमें संवेगात्मक एवं नैतिक विकास में। वहीं सीखना एवं संज्ञान का विकास, तो इसमें क्या आएगा, सीखना क्या है और बच्चे जो है किस तरह से सीखते हैं, विविध धारणाओं की समीक्षा, व्यवहारवादी, संरचनावादी, सामाजिक संकल्पनाएं, संज्ञान क्या है, ये सभी इसमें मूलभूत चीज़ों के बारे में दिया रहता है जो आएगा। और विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, तो चार इकाई में जो है इसको डिवाइड किया गया है, तो तीस अंकों के तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। वही अब बारी है हिंदी की, तो हिंदी से भी पच्चीस अंकों के पच्चीस प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, जिसमें आपका वर्ण विचार, वर्ण विचार में स्वर, व्यंजन, अक्षर, वर्तनी, वचन, काल, संधि में आपका स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि आएगा। इकाई टू में शब्द विचार में शब्द रूप और शब्द रचना, स्रोत के आधार पर शब्दों के वर्ग, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी, अर्थ के आधार पर शब्द, जिसमें आपका पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थी शब्द। शब्द रचना में आपका वो आपका उपसर्ग, प्रत्यय, समास, अनेक शब्दों या वाक्यांशों के लिए एक शब्द, पद व पद भेद में संज्ञा, संज्ञा के प्रकार, कारक चिन्ह, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, वाक्य परिचय जिसमें आपके वाक्य के अंग, वाक्य के भेद, पद क्रम, रचना में मुहावरे तथा लोकोक्ति, अपठित गद्यांश ये आएगा। तो ये सभी चीज़ें आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो हिंदी की तैयारी करने के लिए, व्याकरण की तैयारी करने के लिए दिल्ली दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक लेना है, जिससे आपकी व्याकरण की तैयारी जो है अच्छे से हो पाएगा, क्योंकि 25 अंकों के हिंदी से प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। तो कम से कम हिंदी में आपको 25 में से कम से कम 22 से 23 नंबर आपको लाना ही लाना है, तब जाकर कहीं आपका सिलेक्शन होगा। यदि आप हिंदी में आप 25 में 10 नंबर लाएंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो 25 में से कोशिश कीजिए कि 22 से 30 नंबर आ जाए। इसके बाद बात करें इंग्लिश के, तो इंग्लिश भी आपके एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जिसमें आपका कॉम्प्रिहेंसिव ग्रामर, तो ग्रामर में आपका noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, preposition, article, degree, question tag, one word substitution, subordinate, coordinate, finite verb, non finite verb, precis, writing, ये सभी आपके इंग्लिश के ग्रामर में जो है पूछे जाते हैं। तो ग्रामर्स की तैयारी यदि आप करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो है एसेंशियल इंग्लिश रश्मि सी दिशा पब्लिकेशन के आपको लेना है, जिससे आपकी ग्रामर की तैयारी जो है अच्छे से हो पाएगा। तो इनसे जो है ग्रामर की तैयारी कर सकते हैं। इसके साथ बात करें आपके गणित के, तो गणित भी एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जिसमें आपका दशमलव प्रणाली आएगा, जिसमें मीट्रिक प्रणाली, लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, द्रव्यमान, समय के माप, संख्या में पूर्ण सम विषम अभाज्य विभाज्य संख्या, आरोही व अवरोही क्रम, स्थानीय मान और साधारण भिन्न एवं दशमलव भिन्न, इसमें भिन्नों के परस्पर तुलना, इसके नियम, दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में बदलना, संख्यात्मक व्यंजकों को समीकरण, इसमें व्यंजक का सरलीकरण, बोडमास का प्रयोग हो गया, वर्गमूल, वर्गमूल निकालने की विधि जिसमें गुणनखंड व भाग विधि, दशमलव वाले संख्याओं का वर्गमूल निकालना, महत्तम समापवर्तक, लघुत्तम समापवर्तक किया गया तो महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक क्या है, ऐसे संबंधित समस्याओं के हल हेतु सूत्र, औसत में औसत निकालने की विधि, तो ये सभी आपके मैथ्स में पूछे जाते हैं। तो मैथ्स के लिए डॉक्टर आर एस अग्रवाल का बुक ले सकते हैं, जिससे आपके मैथ्स की तैयारी अच्छे से हो पाएगा। रीजनिंग के लिए आप जो है अरिहंत का मास्टर रीजनिंग ले सकते हैं, जिसमें आपका वर्बल नॉन वर्बल सभी जानकारी दिया रहता है। तो इन सभी से जो एग्ज़ाम्स की बेहतर तैयारी कर सकते हैं। तो अगर वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ आप लोगों को जानकारी मिल सके। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।